A very warm welcome to all respected viewers. I am CMA Doctor Utkarsh Swadia. मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर आपके दिल की बात हमारे तक पहुंचे ऐसी कोई आप सीरीज बनाइए। तो मैंने ऐसी सीरीज के बारे में सोचा हुआ है जिसका नाम मैं देने वाला हूं उत्कर्ष के दिल से, और ये सीरीज का आज ये पहला एपिसोड है। ये सीरीज में मैं मेरे दिल की बात मेरे दर्शकों तक पहुंचाऊंगा और आज के ये वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कैसे एग्जाम के 20 डेज के पहले टाइम को मैनेज किया जाए। बहुत सारे स्टूडेंट्स मैं मानता हूं कि दिवाली में एंजॉय कर रहे होंगे क्योंकि दिवाली वैकेशन चल रहा है, पर बहुत सारे स्टूडेंट्स कहीं पे कोने में बैठ के या तो लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ रहे होंगे, जो लोग सीए, सीएस या तो सीएमए की एग्जाम देना चाहते हैं, क्योंकि उन लोगों की एग्जाम पोस्ट दिवाली रहती है। तो वही सारे स्टूडेंट्स हैं, उनको ध्यान में रख के मैंने ये वीडियो है वो बनाने का सोचा हुआ है और ये वीडियो उन लोगों को बहुत काम आएगा। मैं मेरी ही दास्तान आपको बताऊं कि मैं जब भी प्रोफेशनल कोर्स कर रहा था तो मेरे 20 डेज के पहले का रीडिंग शेड्यूल क्या था। मैं रात को 10 बजे सो जाता था, then after very next day को 3 बजे उठ जाता था और 3 टू 4 मॉर्निंग में मेरा रूटीन कंप्लीट करता था, जिसमें एक्सरसाइज, मेडिटेशन वो भी आ गया। And then after 4 o'clock means ब्राह्म मुहूर्त का समय, बहुत ही अच्छा वाला समय। कोई मुझे पूछे कि सुबह को 4 से 6 के बीच में 2 घंटे में हमको कितना याद रह सकता है, तो मैं बोल सकता हूं कि आप पूरे दिन में ब्राह्म मुहूर्त के अलावा जब भी पढ़ो, दोपहर में फॉर एग्जांपल पढ़ो, और आपको 5 घंटे लगे कुछ याद करने में, वो आपको सुबह में 4 से 6 के बीच में याद रह जाता है। तो मैं सुबह को 4 बजे पढ़ने के लिए बैठता था और 4 से सुबह को 10 बजे तक at a stretch one sitting पढ़ता था। न तो मेरे पास मोबाइल रहता था, न तो मैं फ्रेंड्स के साथ बैठ के पढ़ता था, मैं अकेला ही पढ़ता था और खुद से बातें करता था। There after मुझे कोई ऐसा पूछे कि सर ये 4 से 10 के बीच में आप जो 6 घंटे पढ़ते थे उसमें आप प्रायोरिटी किसको देते थे, तो मैं प्रायोरिटी देता था ऐसे टॉपिक या ऐसे सब्जेक्ट को जो मुझे याद रखने में थोड़ी दिक्कत होती थी, जो मेरे लिए थोड़े से डिफिकल्ट था ऐसा मुझे लगता था, उसको मैं मॉर्निंग में कवर अप करता था। 10 बजे मैं ब्रेक लेता था। 10 से 12 के बीच में मेरा, अ, जो भी, अ, खाना है उसको कंप्लीट करता था, लंच मैं कंप्लीट करता था। There after मैं फैमिली मेंबर्स के साथ डिस्कशन करता था, हेल्दी डिस्कशन करता था, पॉजिटिविटी मिले वैसा डिस्कशन करता था और उनसे ये सजेशंस भी लेता था कि मेर-, मेरी जो एनर्जी है उसको मैं गेन एंड सस्टेन कैसे कर पाऊँ, कैसे मैं अच्छा बहुत ही बेहतरीन तरीके से पूरे दिन पढ़ पाऊँ।
There after बारह बजे मैं फिर से पढ़ने के लिए बैठता था। दोपहर को ट्वेल्व टू फोर का टाइम ऐसा होता है कि आपने खाना खाया होता है बारह बजे के पहले तो आपको नींद आती है। सो ट्वेल्व टू फोर के बीच में मैं ऐसा पोर्शन या तो ऐसा सब्जेक्ट कवर अप करता था जो मुझे आसान लगता था, जो मुझे पढ़ने में बहुत मजा आता था। ऐसे टॉपिक्स या तो ऐसे सब्जेक्ट्स को मैं कवर अप करता था ट्वेल्व टू फोर के बीच में। चार बजे से लेके छह बजे तक मैं ब्रेक लेता था। फोर टू सिक्स मेरा ब्रेक रहता था, जिसमें मैं नाश्ता करता था, फैमिली मेंबर्स के साथ हेल्दी डिस्कशन करता था, धूम धड़क वाले नहीं पर बहुत ही अच्छे लाइट म्यूजिक वाले सॉन्ग है उसको सुनता था, और देर आफ्टर थोड़ी सी एक्सरसाइज करता था, फ्रेश होके फिर से पढ़ने के लिए बैठता था। सिक्स टू नाइन मेरे लिए बहुत ही बेहतरीन जर्नी रहती थी शाम को। The reason is that six to nine के बीच में मैंने पूरे दिन में जो भी पढ़ा होता था उसको मैं रिकलेक्ट करता था, एक तरीके का मैं रिवीजन करता था। एंड जो प्रोफेशनल कोर्स की बात कर रहा हूं तो बट ऑब्वियस पास्ट ईयर्स के पेपर्स है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको भी मैं ये सिक्स टू नाइन के बीच में सॉल्व करता था। There after मेरी जर्नी है वो नौ बजे खत्म होती थी पढ़ने की। तेरह घंटे में एक दिन में यूटिलाइज करता था। ऐसे बीस दिन की जर्नी है वो मैं बट ऑब्वियस आगे लेके जाता था। मीन्स एग्जाम के बीस दिन के पहले का प्लानिंग जो आप मेरे जैसा करोगे तो आपको बहुत ही फायदा होगा। और रात को नौ बजे जैसे ही मेरा रीडिंग है वो तेरह घंटे का कंप्लीट होता था, देर आफ्टर रात का खाना खा के, वॉक करके, अच्छे से मेडिटेशन करके मैं सोता था, ताकि नींद है वो बहुत ही अच्छी आए। नींद है ना वो मैं ऐसा पर्सनली मानता हूं कि नींद है वो कौन सी आनी चाहिए, बहुत लंबी आनी चाहिए ऐसा नहीं है, पर गहरी आना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप भले ही पाँच घंटे के करीबन नींद लो पर आपको फ्रेशनेस फील हो मॉर्निंग में जब भी उठ जाओ देर आफ्टर। तो मुझे लगता है कि मैंने आपको ये जो भी मेरा एक्सपीरियंस बताया, मैंने मेरे रीडिंग का एक्सपीरियंस बताया स्टूडेंट्स, वो आपको काम में आएगा। और साथ में मुझे ये भी बताना है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो बहुत सारे लोगों की सक्सेसफुल पर्सन्स है, उनकी लाइफ को देख के मैस्मराइज हो जाते हैं। उनको उनके जैसी ही अच्छी अच्छी महंगी कार चाहिए, उनके जैसी लाइफस्टाइल चाहिए। मैंने ये देखा हुआ है यंगस्टर्स में ये क्रेज रहता है। पर मेरा पर्सनली मानना यह है कि किसी ने सक्सेसफुल पर्सन्स के लिए कुछ बोला है जो मैं आपको बताना चाहता हूं।
मेरी ऊंचाइयों को देख के हैरान है लोग, जैसे जो सक्सेसफुल पर्सन होते हैं ना, उनकी दास्तान बता रहा हूं। मेरी ऊंचाइयों को देख के हैरान है लोग, पर किसी ने मेरे पांव के छाले नहीं देखे। तो मेरा पर्सनली मानना यह है, ड्रीम देखना कोई बुरी बात नहीं है, पर वो ड्रीम है उसको आप ऑप्ट करना चाहते हो, वो ड्रीम है उसके साथ जीना चाहते हो, वो ड्रीम है उसको सच्चाई बनाना चाहते हो, तो मेहनत करना बहुत जरूरी है। हार्ड वर्किंग है वो बट ऑब्वियस आपके कंट्रोल में है, आप हार्ड वर्किंग कर सकते हो। लक आपके कंट्रोल में है नहीं स्टूडेंट्स, तो उस पर तो मैं ज़्यादा ध्यान रखता ही नहीं हूं, पर मेहनत आपको हंड्रेड परसेंटेज करनी चाहिए। जो आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से मेहनत करेंगे तो सूनर और लेटर बट ऑब्वियस आपको उसका रिजल्ट मिलने ही वाला है। Okay students, so best of luck to all of you. Stay happy and stay blessed. Thank you.